Hi guys, welcome back my channel. चलिए तो स्टार्ट करते हैं dark blue and the moonlight का एपिसोड नंबर एट। वीडियो पसंद आए तो दोस्तों लाइक करना मत भूलिएगा, साथ में comment करके भी बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। चलिए तो एपिसोड का एक्सप्लेनेशन स्टार्ट करते हैं। एपिसोड की स्टार्टिंग में हम देखते हैं शुहाई और येन को एक साथ बीच पे, जहाँ पे वो एक दूसरे के साथ थोड़ा टाइम स्पेंड करते हैं। उसके बाद दिखाया जाता है शुहाई को पेंटिंग करते हुए उसके डोर को लॉक करता है चैन और उससे कहता है मैं डिनर लेके आ गया हूँ, चलो साथ में डिनर करते हैं। लेकिन शुहाई मना करता है। चैन उसे फिर कहता है चलो ना डिनर कर लो, मुझे काफ़ी भूख लगी है। शुहाई उसे कहता है तुम जाके खुद डिनर कर लो, मुझे अभी नहीं करना है। चैन उसे कहता है कि मैं तुम्हारे साथ डिनर करना चाहता हूँ, लेकिन शुहाई मना कर देता है। तो फिर चैन अकेले ही डिनर करने लगता है। ऑफिस में दिखाया जाता है येन को मीटिंग करते हुए, मीटिंग ओवर हो जाती है तो यहाँ पे पिंकी उसके लिए खाना लेके आती है। येन उसे कहता है तुम भी मेरे साथ यहीं पे खाना खा लो। यहाँ पे पिंकी उसके साथ खाना खाने लगती है तो वो अपने ब्रदर को लेके यहाँ पे बातें कर रही होती है, तभी उसके फेस पे थोड़ा फूड लग जाता है। येन उसे कहता है कि तुम्हारा फेस डर्टी हो गया है। पिंकी खुद अपने फेस को क्लीन करने की कोशिश करती है बट वो नहीं कर पाती, तो यहाँ पर उसकी हेल्प करने लगता है येन। यहाँ पर पिंकी उसे thanks बोलती है। यहाँ पर येन उसे कहता है कि मैं तुम्हारे ब्रदर को मैनेजमेंट डिपार्टमेंट से इंट्रोड्यूस कराना चाहता हूँ ताकि वो और भी ज़्यादा कंपनी के साथ भी काम कर सके। पिंकी ये सुन के हैप्पी होती है। येन कहता है अच्छा होगा उसके लिए ये, उसे फिर बाहर ज़्यादा जॉब्स करने की ज़रूरत नहीं होगी। यहाँ पर पिंकी कहती है आपको कैसे पता कि वो बाहर वर्क करते हैं? फिर एकदम से खुद ही कहती है ओह शायद उसी ने आपको बताया होगा। पिंकी कहती है कि मेरे ब्रदर इस बात को सुन के काफ़ी खुश होंगे और वो इस काम को शायद करने के लिए एग्री भी हो जाए। यहाँ पे येन कहता है हाँ तुम मुझसे इस बारे में बात कर लेना। घर पर चैन को दिखाया जाता है जहाँ पे वो कुछ बुक्स वगैरह देख रहा होता है, तो यहाँ पे उसे शू हाई की स्केच बुक मिलती है जिसमें शू हाई ने ड्रॉ कर रखा होता है येन की फ़ोटोज़ वगैरह को। ये देखिए यहाँ पे चैन काफ़ी हैरान होता है। दूसरी तरफ दिखाया जाता है शुहाई को अपने दोस्त के के साथ, जहाँ पे वो सारी बात के को बता देता है। के इस बात को सुन के काफ़ी सरप्राइज फील करता है और कहता है ये तो बिल्कुल मूवी की तरह हो गया है। यहाँ पर वो पूछता है अब तुम आगे क्या करोगे? यहाँ पर सुहाई उससे कहता है मुझे यही तो समझ में नहीं आ रहा है, मैं तुमसे एडवाइस लेने आया हूँ। यहाँ पर उससे के कहता है लेकिन इस बात से काफ़ी हर्ट फील करेगा चैन। शुहाई कहता है इसलिए तो मैं अभी तक उसे इस बारे में बता नहीं पाया हूँ। यहाँ पर के उसे कहता है क्या तुम डेट कर रहे हो येन को? शुहाई मना करता है। के उसे पूछता है क्या तुमसे येन ने कहा है कि तुम चैन से ब्रेकअप कर लो और येन तुम्हारे साथ हमेशा रहना चाहता है? शुहाई उससे कहता है उसने मुझसे ऐसा कुछ नहीं कहा है, बस उसने ये कहा है कि वो मुझसे प्यार करता है। के उससे कहता है अगर तुमसे येन कहेगा ब्रेकअप करने के लिए चैन से तो क्या तुम कर लोगे? यहाँ पर कहने लगता है शुहाई नहीं, क्योंकि मैं उससे प्यार करता हूँ पर शायद नहीं करता। कंफ्यूज सा होता है यहाँ पे शुहाई काफ़ी। उसकी बात सुन के के कहता है मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा कि तुम क्या कहने की कोशिश कर रहे हो। शुहाई उससे कहता है तुम मेरी हेल्प करो ना, मैं बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हूँ कि मैं क्या डिसाइड करूँ।
के उससे कहने लगता है कि पहले तुमने येन को देखा तो तुम उसे पसंद करने लगे, लेकिन वो तुम्हारी लाइफ से डिसअपेयर हो गया, उसकी जगह पर चैन आ गया तो तुम उसके साथ रहने लगे, अब वापस आ गया है तुम्हारी लाइफ में येन, इसका मतलब क्या चैन डिसअपेयर होने वाला है तुम्हारी लाइफ से। शुहाई उसे कहता है तुमसे क्या एडवाइस लूँ मैं, तुम तो सब कुछ और ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड कर रहे हो। कि यहाँ पे कहता है शुहाई से कि मैं अनाउंस करता हूँ ऑफिशियली, अगर तुम्हें चैन नहीं चाहिए ना तो उसके लिए मैं हूँ। यहाँ पर ये सुन के गुस्सा करता है शुहाई उस पर कि क्या बकवास कर रहे हो तुम। आगे हम देखते हैं शुहाई और येन को एक साथ कार में, जहाँ पे येन कहता है कि आज हम दोनों यहीं पे रुक जाते हैं, तुम वापस मत जाओ। शुहाई उसे कहता है लेकिन मैंने चैन को कुछ नहीं बताया है, वो मेरे लिए वरीड होगा। येन उसे कहता है ठीक है उसे कॉल करके बता दो। शुहाई उसे कहता है क्या बताऊँ मैं उसे, मैं उसे झूठ नहीं बोलना चाहता। येन उसे कहता है तो उसे झूठ मत बोलो। यहाँ पे शुहाई कहता है तो फिर मैं उसे क्या बताऊँ। फिर हम उन दोनों को एक साथ बीच पे घूमते हुए देखते हैं, जहाँ पर येन कहता है शुहाई से कि मैं जानता हूँ कि तुम मेरे डिसीजन का इंतज़ार कर रहे हो ताकि तुम्हें अपना डिसीजन लेने में आसानी हो। येन उसे कहता है लेकिन तुम बताओ शुहाई कि तुम्हें क्या चाहिए। शुहाई उसे कहता है कि मुझे नहीं पता कि मुझे क्या चाहिए, बस मैं तुमसे दूर नहीं होना चाहता। और यहाँ पे वो येन को हग कर लेता है। यहाँ पर हमें ये भी पता चलता है कि शुहाई ने चैन के पास मैसेज किया था कि वो वर्क की वजह से दो दिन के लिए बाहर जा रहा है। चैन को दिखाया जाता है कि वो अपने काम पर आता है मॉडलिंग के लिए। तो यहाँ पे चैन की मुलाकात हो जाती है शुहाई की एक क्लासमेट से, जहाँ पे उसे पता चलता है कि शुहाई ने उसे झूठ बोला है कि वो वर्क से भाग गया है। एक्चुअली वो अपनी क्लासेस को मिस कर रहा है। हम देखते हैं चैन मैसेज करता है शुहाई के पास कि तुम कहाँ पर हो। शुहाई उसे कहता है कि मैं स्कूल में हूँ। चैन उसे कहता है तुम ठीक हो। शुहाई कहता है कि मैं बहुत ज़्यादा टायर्ड हूँ। चैन उसे वापस आने के लिए पूछता है। शुहाई कोई जवाब नहीं देता। चैन यहाँ पे लिखने वाला होता है कि मुझे सब पता चल गया है तुम्हारी क्लासमेट से, बट वो इस मैसेज को डिलीट कर देता है, उसके पास सेंड नहीं करता और उसे मैसेज करता है कि घर वापस जल्दी आना, मैं तुम्हें मिस कर रहा हूँ। शुहाई भी उसे मिस you to का मैसेज कर देता है, पर चैन को तो हकीकत पता है, इसलिए वो यहाँ पे सैड होता है। आगे दिखाया जाता है येन और शुहाई को एक साथ सोते हुए येन के पास कॉल आता है। यहाँ पे फिर येन कहता है शुहाई से कि मुझे वापस जाना होगा क्योंकि मेरी मॉम हॉस्पिटल में है, I am sorry कि मैं तुम्हें ऐसे छोड़ के जा रहा हूँ। शुहाई उसे कहता है इट्स ओके. येन उसे यहाँ पे प्यार से किस करता है। उसके आगे हमें दिखाया जाता है शुहाई आके वापस घर पे लेट जाता है चैन के पास। चैन भी उसे प्यार से हग करता है और कहता है अच्छा हुआ कि तुम वापस आ गए। मॉर्निंग में जब आंखें खुलती है शुहाई की तो वो देखता है उसके पास स्केच बुक रखी होती है जिस पे नोट लिखा होता है चैन का कि तुम्हारे जैसा कोई ड्रॉ नहीं कर सकता एंड आई लाइक इट. आगे दिखाया जाता है शुहाई होता है कैफ़े में जहाँ पे चैन आता है उसके पास। शुहाई उससे कहता है क्या तुम्हारा काम फिनिश हो गया? चैन कहता है हाँ। शुहाई उससे कहता है कि मुझे तुमसे कुछ बात करनी है अभी।
एकदम से चैन कहता है नहीं मैं भूल गया, अभी हमारी आज एक इम्पोर्टेंट मीटिंग है तो मैं तुमसे बाद में बात करूँगा, ऐसा करो तुम यहाँ से चले जाओ घर। यहाँ पे उसे कहता है चूहाई कि मैं तुम्हारा यहीं पे वेट कर लेता हूँ। चैन यहाँ पे वेट करने से उसे मना करता है। शुहाई उसे कहता है कि मैंने पहले भी तो यहाँ पे वेट किया है तुम्हारा, तो क्या हो जाएगा अगर मैं आज भी तुम्हारा यहाँ पे वेट कर लूँगा। चैन यहाँ पे कहता है नहीं मुझे आने में काफ़ी देर हो जाएगी, अच्छा होगा कि हम लोग कल बात करें। यहाँ पर गुस्से में उसे शुहाई कहता है कि तुम्हें ऑलरेडी शायद पता है कि मैं तुमसे क्या कहना चाहता हूँ, पर तुम उस बात को सुनना नहीं चाहते। कल हो या परसों वो बात चेंज नहीं होने वाली। अब वो नाराज़ होकर वहाँ से चला जाता है। फिर हम देखते हैं चैन से मिलने उसकी सिस्टर आती है पिंकी, उसे परेशान देख के वो पूछती है क्या बात है। चैन उसे कहता है कुछ बात नहीं है। यहाँ पे पिंकी उसे बताती है कि कंपनी के साथ तुम कोऑपरेट कर सकते हो, मेरे बॉस चाहते हैं और तुम्हें ज़्यादा सैलरी भी मिलेगी। चैन कहता है कि इसकी कोई ज़रूरत नहीं है, जो मैं जॉब कर रहा हूँ वो मेरे लिए ठीक है। चैन उसे कहता है क्या तुम अपने बॉस की पर्सनल लाइफ के बारे में जानती हो, क्या तुम्हें पता है कि वो गे है? ये सुन के पिंकी हैरान होती है और कहती है तुम मजाक कर रहे हो ना। यहाँ पे सीरियस लुक देता है उसे चैन। तो पिंकी कहती है क्या सच में तुम्हें पता है ना कि मैं उसे पसंद करती हूँ। चैन उसे कहता है कि मैं नहीं चाहता कि तुम्हें हर्ट फील हो, अच्छा होगा कि तुम पहले ही इस बात को क्लियर कर लो। यहाँ पर पिंकी उसे पूछते है क्या तुम हमारी कंपनी के साथ कोऑपरेट करना चाहोगे। चैन उसे कहता है कि तुम अपने बॉस को बोलना कि मैं अपनी लाइफ चेंज नहीं करना चाहता, अच्छा होगा कि वो भी मेरी लाइफ को चेंज करने की कोशिश ना करे। आगे हम देखते हैं येन अपनी मॉम को घर पे लेके आता है अपने। उसकी मॉम कहती है कि मैं अपने घर वापस जा सकती हूँ, यहाँ पे रहने की मुझे कोई ज़रूरत नहीं है। येन उसे कहता है कि मॉम अभी आप हॉस्पिटल से आइए तो आप यहीं पे रहिए, मैं आपकी केयर करूँगा। उसकी मॉम पूछती है तुम्हारा रूममेट कहाँ पर है। येन कहता है कि वो बिजनेस के लिए बाहर गया है, यहाँ पे नहीं है। और उसकी मॉम कहती है ओके, तो हम दोनों यहाँ पे आराम से रह सकते हैं। आगे हम देखते हैं ऑफिस में जहाँ पे परेशान होती है पिंकी, वो सवाल करती है जैकी से, क्या तुम मुझे ये बता सकते हो क्या हमारे बॉस गे है? जैकी उससे कहता है ऑफ कोर्स, क्या तुम्हें नहीं पता था? ये सुन के हैरान होती है यहाँ पे पिंकी और कहती है सबको पता था सिवाय मेरे, मुझे उन्होंने क्यों नहीं बताया इस बारे में। जैकी उससे कहता है क्या वो तुम्हें इंटरव्यू देते हैं अपना कि मैं गे हूँ? और वो कहता है कि तुम इतने टाइम से उनके साथ वर्क करी थी, तुम इस बात का पता नहीं लगा पाई क्या? यैन के घर पे दिखाया जाता है जहाँ पे पिंकी कुछ फाइल्स लेके आती है। यैन घर से ही काम कर रहा होता है। यहाँ पे वो कहती है पिंकी क्या घर पे कोई है? यैन कहता है हाँ मेरी मॉम है, वो हॉस्पिटल से आई है तो मुझे उनका ख्याल रखना है, इसलिए मैं ऑफिस नहीं आ पाऊँगा। यहाँ पे पूछता है यैन कि तुम्हारे ब्रदर ने क्या बोला? पिंकी कहती है कि उसने मना कर दिया है। यैन कहता है ओ। आगे हम देखते हैं यैन और पिंकी को एक साथ शॉपिंग करते हुए। यहाँ पे यैन अपने फ़ोन में बिजी होता है। पिंकी उससे कई सवाल कर रही होती है कि सर क्या ख़रीदना है। यैन उसे कहता है कि मेरी मॉम वेजिटेरियन है तो उसके हिसाब से तुम सामान खरीद लो। यहाँ पर पिंकी सवाल करती है कि बॉस मैं आपसे कुछ पूछ सकती हूँ क्या? यान उसे कहता है कि तुम ये जानना चाहती हो ना कि मैं गे हूँ या फिर नहीं। ये सुन के हैरान होती है पिंकी और कहती है आपको कैसे पता? यान उसे कहता है कि बेशक मैं ऑफिस में रहता हूँ लेकिन मुझे सभी बातों के बारे में पता होता है।
येन उसे कहता है, क्या तुम्हें फ़र्क पड़ता है इस बात से कि मैं क्या हूँ? पिंकी उससे कहते हैं, नहीं, मेरा ब्रदर भी तो गे है और वो अपने बॉयफ्रेंड के साथ काफ़ी हैप्पी है। येन कहता है, तुम्हें कैसे पता कि वो हैप्पी है? पिंकी कहती है, उन दोनों को साथ में देख के पता चलता है। पिंकी पूछती है, आपकी लाइफ में कोई है क्या? येन कहता है, हाँ, मैं भी एक पर्सन से काफ़ी प्यार करता हूँ और उसे प्रोटेक्ट करने के लिए कुछ भी कर सकता हूँ। पिंकी कहती है, क्या वो पर्सन जिमी है? येन कहता है, नहीं, वो सिर्फ मेरा रूममेट है। पिंकी कहती है, फिर वो पर्सन कहाँ पर है? येन इशारा करता है अपने हार्ट की तरफ। पिंकी स्माइल करने लगती है। येन मैसेज करता है शुहाई के पास कि मैं तुमसे नहीं मिल सकता, लेकिन मैं तुम्हें काफ़ी मिस कर रहा हूँ। शुहाई भी उसे आई लव यू का मैसेज रिप्लाई में करता है। ऑफिस में होती है पिंकी और काफ़ी हैप्पी होती है। जैकी उसके पास आता है और कहता है, काफ़ी खुश नज़र आ रही हो, तुम बॉस के घर गई थी, शायद तुम्हें तुम्हारे सवालों का जवाब मिल गया है। पिंकी कहती है, हाँ, और उस जवाब को सुन के मैं काफ़ी हैप्पी फील कर रही हूँ, बॉस काफ़ी रोमांटिक है। और वो कहती है, बस मुझे ये नहीं पता कि बॉस किस पर्सन को पसंद करते हैं। जैकी कहता है, बहुत सिंपल है, वो जिमी को पसंद करते हैं। यहाँ पे पिंकी कहती है, नहीं, बॉस ने कहा है कि जिमी उनका सिर्फ रूममेट है। ये सुन के काफ़ी हैरान होता है यहाँ पे जैकी और कहता है, ये क्या बोल रही हो तुम, एकदम से सब कुछ कैसे चेंज हो गया? पिंकी उनसे कहती है कि तुम ये रूमर्स ऑफिस में मत फैलाओ कि जिमी उनका बॉयफ्रेंड है, अगर बॉस को पता चलेगा तो वो काफ़ी नाराज़ होंगे। यहीं पे ये एपिसोड फिनिश हो जाता है। गाइस, वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर करना मत भूलेगा और साथ में चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि आने वाले नए वीडियोस का अपडेट आपको मिलता रहे। चलिए तो अब मिलते हैं हम अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.